Feedback mechanism. Feedback mechanism को हम कुछ इस तरह से समझ सकते हैं, लाइक हमारी बॉडी में कोई भी एक पर्टिकुलर हार्मोन बहुत ज़्यादा अमाउंट में रिलीज हो जाए या बहुत कम अमाउंट में रिलीज हो, तो इसकी वजह से हमारी बॉडी में कुछ हार्मफुल इफेक्ट्स जनरेट होने लगते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम इंसुलिन की बात करें तो इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जिसकी कमी की वजह से एक डिजीज़ होता है, दैट इज़ डायबिटीज़। और अगर यही हार्मोन बहुत ज़्यादा अमाउंट में रिलीज़ होने लगे तो इसकी वजह से कोई भी एक नॉर्मल ह्यूमन कोमा में भी जा सकता है। सो ये ज़रूरी है कि कोई भी एक पर्टिकुलर तरह का हार्मोन बहुत ज़्यादा भी रिलीज़ ना हो और बहुत कम भी रिलीज़ ना हो। और इसी चीज़ को मेंटेन करने के लिए हमारी बॉडी एक मैकेनिज्म डेवलप करती है, दैट इज़ कि किस टाइम कौन सा ग्लैंड कितने अमाउंट में हार्मोन रिलीज़ करे, जिसे फीडबैक मैकेनिज्म से कंट्रोल करा जाता है, जो कि हमारी बॉडी खुद बिल्टअप कर लेती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारे ब्लड में शुगर का लेवल इंक्रीज होता है तो इसे सेल्स डिटेक्ट कर लेते हैं और पेनक्रियाज तक सिग्नल पहुंचाते हैं, जिसकी वजह से पेनक्रियाज फिर इंसुलिन को सिक्रीट करता है और एक पर्टिकुलर अमाउंट में ही सिक्रीट करता है, जिसकी वजह से हमारे ब्लड में प्रेजेंट शुगर बाहर पुश आउट हो जाता है ड्यू टू इंसुलिन। और यही मैकेनिज्म जो हमारी बॉडी डेवलप कर लेती है, जिसकी वजह से वो पर्टिकुलर एक टाइम पे ज़रूरत के वक्त एक पर्टिकुलर तरह के हार्मोन को रिलीज करती है अलग-अलग सेल से फीडबैक लेके, तो इस मैकेनिज्म को कहा जाता है फीडबैक मैकेनिज्म।